जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। स्वागत करता हूं आपके अपने ही वैक यूट्यूब चैनल PREDICTION RAJA में। दोस्तों अभी हम बात करने वाले हैं Canterbury Magician versus Otago Sparks के बीच में खेला जाएगा dream11 women super smash T20 का मुकाबला, उसको लेकर डिटेल्स में बात कर लेंगे। यहाँ पर दोस्तों पहले देख लेते हैं दोनों टीम की अनाउंस जो स्क्वाड हुआ है इस मैच के लिए वो क्या है। उससे पहले आप लोग एक बात ध्यान रखिएगा, अभी जो हम बात करेंगे वो बस एक डेमो टीम होगा। फाइनल टीम में जो भी बदलाव होंगे उसका अपडेट्स मैं आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ टेलीग्राम पर प्रोवाइड कर पाऊंगा। टेलीग्राम पर जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना है, इसी वीडियो के जाने है कमेंट सेक्शन में और सबसे टॉप कमेंट में आपको दिख जाएगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक, उसके ऊपर क्लिक करके आप लोग टेलीग्राम चैनल से जरूर ज्वाइन हो जाइएगा। तो आइए देखते हैं दोनों टीम का स्क्वाड जो इस मैच के लिए अनाउंस हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने स्क्वाड जो है ऑलरेडी दे रखा है। अगर आप देखिएगा कैंटरबरी मैजिशियन का तो वहाँ से आपको दिख जाएंगे Frankie Mackay, S Azumuzen, M Banks and Cox, जेडीन, फिर दिख जाएंगे A Jerking, L Hughes, Emma Kens, Christy Nation, Amy Satterthwaite, J Savage और जे सिमन से बात करेंगे। यहाँ पे गेंदबाजी जो आपको पांच दिखेंगी प्रॉपर भाई साहब, वहाँ पे इनके पास तो तीन ऐसे गेंदबाज हैं जो आपको ऑलमोस्ट चार ओवर करते नजर आ जाएंगे, जिसमें पहला नाम है यहाँ से फ्रैंकी मैकाय, दूसरा इनके पास है भाई साहब एस एजुमुजन, तीसरा है एमी सतरवाइट। चौथा मैं मान के चलता हूँ कि आप लोग जे सैवेज का अच्छा खासा स्पेल इस मैच में देख सकते हो। उसके अलावा जे सिमंस और एम बैंक्स का स्पेल कभी भी आपको आपस में स्प्लिट होते नजर आ जाएंगी। कभी मिसा बैंक्स होती है कि अपना स्पेल कंप्लीट डालती है, कभी जे सिमंस आपको स्पेल अच्छी खासी डालते नजर आ जाएंगी। वहीं अगर हम बात करेंगे ओटैगो स्पार्क्स को लेके तो यहाँ आपको दिख जाएंगे Suzie Bates, Emma Black, C Blakely, Eden Carson, Katie Braham, Ogen, Polly English, Bella James, M Lamplough और Molly Lowe, Katey Martin, Sophie Oldershaw और दिख जाएंगी वैसे आपको सैफ्रॉन विल्सन। बात करेंगे गेंदबाजी में तो भाई इनका एक बहुत सिंपल सा फार्मूला है, मैं पांच बॉलर को चार चार ओवर डलवा दूंगा, जिनमें पहला नाम है इमा ब्लैक का और स्टार्ट ओवर डालती है इमा ब्लैक, कभी भी इजी किसी बल्लेबाज के लिए रहने वाला नहीं है। उसके बाद आपको एडन कार्सन दिख जाएगी, कैटी ब्राहम दिख जाएंगी, फिर आपको दिख जाएंगी यहाँ से एम लॉ और सोफी ओल्डरसो। ये पांचों आपको चार चार ओवर का स्पेल डालते नजर आ जाने वाली है। बात कर लेते हैं विनिंग परसेंटेज, परसेंटेज को लेके। तो वह अगर यहाँ पे कैंटरबरी मैजिशियन का आप स्क्वाड देखोगे ना तो इसकी जो है टीम दो तीन प्लेयर के ऊपर निर्भर करती है, जिसमें पहला मैं नाम बोलूँगा फ्रैंकी मैकाय का, दूसरा मैं नाम बोलूँगा आपको किसका, एमी सतरवाइट का, तीसरा मैं नाम बोलूँगा जे सैवेज और आजकल बल्लेबाजी में जो थोड़ा बहुत काम कर रही है उनका नाम है दोस्तों एन कॉक्स। इनके ऊपर ये टीम डिपेंड करती है। लेकिन ओटैगो स्पार्क्स का अगर आप टीम देखोगे तो इनका बल्लेबाजी के साथ साथ गेंदबाजी यूनिट काफ़ी बैलेंस्ड है, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे देखोगे इनके पास टॉप थ्री जो बल्लेबाज हैं, चार बल्लेबाज मान के चलो, वो टॉप में दिख जाएंगे आपको। एक तो सूजी बेट्स, दूसरी दिख जाएंगी पॉली इंग्लिश, दूसरी तीसरी दिख जाएगी आपको कैटी मार्टिन और चौथी दिख जाएगी यहाँ पे कैटी ब्राहम। इस चार को भेद पाना मुझे लगता है कि कैंटरबरी मैजिशियन के लिए मुश्किल है। इसी वजह से मैंने ओटैगो स्पार्क्स को यहाँ पे फेवरेट माना है। इसके विनिंग चांसेस मुझे लग रहे हैं कि तकरीबन सत्तर परसेंट के आसपास हैं। वहीं अगर आपको अगर लगता है कि बदलाव करना चाहिए तो कमेंट सेक्शन में जरूर अपना ओपिनियन दीजिएगा। कैंटरबरी मैजिशियन के विनिंग चांसेस तीस परसेंट के आसपास है। वेदर मैच में क्लियर बताया जा रहा है तो रेन के चांसेस ना के बराबर हैं। बाकी देखते हैं कल क्या होते हैं। अब चलिए देखते हैं दोनों टीम का लास्ट मैच का कैसा अभी तक स्टेट्स रहा है इस टूर्नामेंट का। देखो भाई, मैं आपको एक टास्क जरूर दूंगा कि आपको एक काम करना है कि इस टूर्नामेंट में जो भी मैच है कैंटरबरी मैजिशियन के और ओटैगो स्पार्क्स के हुए हैं, एक बार जाके उसको आप लोग जरूर विजिट कर लीजिएगा। वो आपको क्या नॉलेज बूस्टअप देगी और थोड़ा बहुत काम आपको दोस्तों करना ही होंगे। लास्ट मैच में कैंटरबरी मैजिशियन नॉर्दर्न ब्रेव को फैंटी लगा के आ रही है, जहां पे पहले बल्लेबाजी करते हुए सेथर वाइट ने की थी थर्टी सेवन रन, जहां पे इनको बीस या बाईस रन पे एक सिंपल सा जीवन जीवनदान मिला हुआ था। फिर एन कॉक्स की थी ग्यारह, Frankie Mackay forty three run forty seven ball में, एल तहू बाईस रन नौ बॉल में तीन चौका एक छक्का, सैवेज उन्नीस की थी, ए जर्किंग चार और एम बैंक्स ने की थी एक रन। बल्लेबाजी के साथ गेंदबाजी में बात कर लें तो यहाँ आपको नजर आ जाएगी जेसिका सिमंस तीन ओवर अठारह रन एक विकेट, एम बैंक्स चार ओवर पच्चीस रन एक विकेट, सेथरवाइट यहाँ से डाली थी चार ओवर तीस रन एक विकेट, सैवेज ने चार ओवर में पच्चीस रन देकर दो विकेट ली थी, फ्रैंकी मैकाई ने चार ओवर में सत्रह रन देकर एक विकेट ली थी, एस एस जुमेजन को सिर्फ दोस्तों यहाँ पे एक ओवर मिला हुआ था, नौ रन जहाँ पे खर्च की थी और जीरो विकेट इनको मिला था। डेथ बॉलिंग को लेकर बात कर लें तो आपको मोस्ट प्रोबेबली डेथ में दिख जाएगी वैसे भी यहाँ से कौन, एक तो दिखेगी आपको एमी सतरवाइट, दूसरा फ्रैंकी मकाई। कभी कभी मैंने देखा कि जेसिका सिमंस को भी एक ओवर डेथ में डलवा दिया जाता है। इस मैच में अगर बीसवां ओवर देखें तो वैसे कौन डाली थी देख लेते हैं एक बार हम लोग कि बीसवां ओवर कौन डालना आई थी। तो फ्रैंकी मकाई बीस डाली थी, सतरवाइट उन्नीस डाली थी, मेलिसा बैंक्स अठारह डाली थी और सतरवाइट दोस्तों यहाँ से नीचे में गेंदबाजी कर रही है, तो इसको आप लोग ध्यान में लेकर चलिएगा। पंद्रह से बाद दो ओवर सतरवाइट डालती है और दो ओवर दोस्तों फ्रैंकी मकाई डालती है। ओटैगो स्पार्क्स का अगर हम लास्ट मैच देखें तो वो सेंट्रल हिंड्स के साथ खेल के आ रही है। सेंट्रल हिंड्स वही टीम है कौन सा, जेस वाटकिन वाली। बात करेंगे गेंदबाजी में तो इनका गेंदबाजी देखिए आप लोग, इमा ब्लैक चार ओवर सत्ताईस रन एक विकेट, एमलो दो ओवर एक गेंद सात रन दो विकेट, एडन कार्सन चार ओवर पांच रन सिर्फ एक विकेट दी थी, सोफी ओल्डर्सो चार ओवर उन्नीस रन एक विकेट और यहाँ से कैटी ब्राहम तीन ओवर तेरह रन तीन विकेट। सूजी बेट्स यहाँ पे गेंदबाजी करने आई थी, याद रखिएगा इस बात को, कभी भी आपको अब स्पेल डालते हुए नजर आ सकती है। एक ओवर चार रन एक विकेट, मिनी जीएल जीएल में अब इसको कैप्टन वीसी आप लोग ट्राई कर सकते हो। बल्लेबाजी में तो अच्छा कर ही रही है टूर्नामेंट में, गेंदबाजी भी यहाँ पे की है तो आप इनसे अच्छा उम्मीद करके चल सकते हो। बात करेंगे यहाँ पे बल्लेबाजी में तो सूजी बेट्स चौदह की थी यहाँ से, फिर पॉली इंग्लिश बेहतरीन बल्लेबाज में से एक, अगर टीम ओटैगो की चेस करने जाएगी तो हो सकता है मैं कैटिन मार्टिन की जगह पे आपको पॉली इंग्लिश ट्राई करते नजर आ जाऊं। पॉली इंग्लिश सत्ताईस की थी, फिर कैटी मार्टिन सात, कैटी ब्राहम सत्रह, सी ब्लैकली की हुई थी पाँच रन। देखो भाई साहब यहाँ पे कैटी इब्राहिम आपके लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको डेथ में गेंदबाजी करते नजर आने वाली अच्छी खासी। आइए थोड़ा सा दिखाते हैं आप लोगों को कि कैटी इब्राहिम आपके लिए क्यों इंपॉर्टेंट है। थोड़ा सा नीचे आ जाओ मेरे भाई, यहाँ देखिएगा आप लोग, तो यहाँ आप लोग को नजर आ जाने वाले हैं। पंद्रह के बाद देखिए सत्रहवां ओवर कौन डाला है, अठारहवां ओवर कैटी इब्राहिम, उन्नीसवां ओवर एमलो और बीसवां ओवर दोस्तों यहाँ से बीसवां ओवर कहाँ चला गया भाई सब, यहाँ से अठारह ओवर में ऑल आउट ही हो गया था टीम। मतलब देखो यहाँ पे, और अगर ये टीम अठारहवां ओवर में कैटी इब्राहिम डाली है, फिर उन्नीसवां ओवर में एमलो डाली है, फिर बीसवां ओवर कौन आती, कैटी इब्राहिम ही आती। इस बात को आप लोग ध्यान में रखिएगा। आपके लिए बहुत बड़ी डिफरेंशियल कैप्टन वीसी की ऑप्शन कौन रहने वाली है, कैटी इब्राहिम। अब चलिए फटाफट देखते हैं कुछ बड़े स्टैट्स। बड़े स्टेट्स में दोस्तों ये देखते हैं कि 30 जनवरी 2021 को इन दोनों के बीच में लास्ट बैटल खेला गया था, उसमें क्या हुआ था। यहाँ पे एक बात ध्यान रखिएगा भाई साहब, कैटे इब्राहिम कैंटरबरी मैजिशियन में खेल रही थी और यहाँ पे खेलेगी ओटैगो स्पार्क्स की तरफ से। मतलब ये टीम होंगी वो जिसके अपोनेंट पहले खेलती थी कैटी इब्राहिम, जिसके साथ खेलती थी कैटी इब्राहिम, ठीक है। सैवेज उस टाइम ओपन की हुई थी जीरो, नटाली कॉक्स आठ, कैटी इब्राहिम बाईस, एमी सत्रह बाई थर्टी सिक्स, क्रिस्टीन हसन तेरह, फ्रैंकी मैका वहाँ नीचे आ रहे थे ट्वेंटी सिक्स रन, ह्यूजेस नो तहू तीन और गैबी सुलीवन छह रन किए हुए थे। उस सीजन तक कैटी इब्राहिम गेंदबाजी बिल्कुल भी ना के बराबर कर रही थी, लेकिन इस सीजन में आके स्टार बॉलर सामने निकल के आई है। गेंदबाजी में बात कर लेंगे तो एम लो ने यहाँ से चार ओवर में पच्चीस रन देकर दो विकेट ली है, इमा ब्लैक एक विकेट ली है, जी एडम्स एक विकेट ली थी उस टाइम, कार्सन एक और सोफी ओल्डर्सो दो विकेट ली थी। उस टाइम ओटैगो की टीम काफ़ी कमजोर हुआ करती थी, इनके पास कोई भी बड़ी ब्रांड नहीं थी केटी मार्टिन और पॉली इंग्लिश के अलावा। बल्लेबाजी में देखोगे केटी मार्टिन फोर्टी टू की थी, एम कोवन फिफ्टी रन, इसके अलावा कोई खास प्रदर्शन किसी का नहीं था। गेंदबाजी में तहु उस टाइम गेंदबाजी कर रही थी। देखो भाई एक चीज़ बताता हूँ, तहु अभी गेंदबाजी नहीं कर रही है, जब से ये गेंदबाजी करना स्टार्ट कर देगी ना आपके लिए मस्ट पिक में से एक हो जाएगी। चार ओवर दस रन एक विकेट दी थी तब, अभी इनके गेंदबाजी को लेकर कोई न्यूज़ निकल के नहीं आया है। सैवेज चार ओवर अट्ठाईस रन दो विकेट, फ्रैंकी मका चार ओवर तेईस रन दो विकेट और एजिमुजन और कैटी इब्राहिम ने एक एक ओवर का स्पेल डाली थी जहां पे कैटी इब्राहिम को एक विकेट मिला हुआ था। अब चलिए फटाफट ज़्यादा कुछ बात करते हुए नहीं, dream11 team को लेकर देख लेते हैं। विकेट के पीछे आपके पास दो ऑप्शन है, कैटी मार्टिन और पॉली इंग्लिश। अगर ओटैगो की टीम चेस करने जाएगी, मैं रिपीट कर रहा हूँ, मैं पॉली इंग्लिश के साथ आपको जाते हुए नजर आ सकता हूँ। फिलहाल मैंने अपना दरिया दिल कैटी मार्टिन को लेकर दिखाया है। बैटिंग में सूजी बेट्स मेरे लिए मस्ट पिक हो जाएंगे, सैवेज मेरे लिए मस्ट पिक हो जाएंगे। तीसरे प्लेयर जो मैं ट्राई करने वाला हूँ वो है दोस्तों none other than Natalie Cox. आप अगर ओटैगो की पहले बल्लेबाजी आती है तो आप सी ब्लैकली के साथ रिस्क लेकर चल सकते हो। बात करेंगे ऑलराउंडर से, तो मैंने सत्रवाइट को लिया हुआ है, फिर मैंने यहाँ से कैटी ब्राम को लिया हुआ है, फ्रैंकी मैकाई को लिया हुआ है और एडन कार्सन को मैंने ट्राई किया हुआ है। जेनसन आपको खेलते नजर नहीं आएंगी, तहु जब तक गेंदबाजी नहीं करेगी हम लोग इसको ट्राई करके नहीं जाएंगे। गेंदबाजी में एजमुजन आप लोगों के लिए अच्छी पिक बन सकती है। मैंने अपने यहाँ से दरिया दिल दिखाया सोफी ओल्डर्सो को लेकर, इसके अलावा मैंने अपनी टीम में ट्रैक किया है इमा ब्लैक को। लास्ट प्लेयर का जो पिक है वो आप मेलिसा मेलिसा बैंक को ट्राई कर सकते हो। मैं जाऊंगा एम लो के साथ, आपके लिए मेलिसा बैंक अच्छी खासी पिक लास्ट पिक बन जाएंगी। अब टीम Preview को लेकर बात कर लें तो मैंने विकेट के पीछे मार्टिन को लिया हुआ है, उसके अलावा मैंने बैटिंग में सूजी बेट्स, नटाली कॉक्स और जे सैवेज को लिया हुआ है। फिर ऑलराउंडर से मैंने Amy Satterthwaite, Katie Brown, Frankie Mackay, Aiden Carson को लिया हुआ है। बॉलिंग में ईमा ब्लैक, सोफी ओल्डर्सो और एम लो को मैंने ट्राई किया हुआ है।
अब थोड़ा सा मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ उन एप्लीकेशन के लिए जहाँ पे आप मिनिमम एक बैट्समैन को ट्राई करके चल सकते हो, वहाँ आप इन दोनों को रखिएगा, सैवेज और सूजी बेट्स को। एंड कॉक्स के जगह पे आप लोग ट्राई कर लीजिएगा या तो एजिमुजिन को या फ्रैंकी मकाई, सॉरी दोस्तों फ्रैंकी मकाई ने मैंने बोल दिया, मेलिसा बैंक्स को। मेरा रिकमेंडेशन मानोगे तो एन कॉक्स के जगह पर आप लोग एस एजिमुजिन को ट्राई करके चलिएगा। ये मैं आप लोग को कहने वाला हूँ उन एप्लीकेशन के लिए, चाहे वो स्पोर्ट्स ही हो गया, इलेवन चैलेंजर्स हो गया, या फिर दोस्तों दुनिया के तमाम इलेवन हो गए जहाँ इलेवन हो गया जहाँ पे आप मिनिमम एक बैट्समैन ट्राई कर सकते हो, वहाँ पे आप एन कॉक्स की जगह पे एस एजिमुजिन को ट्राई करके चल जाइएगा। अब चलते हैं तो आप देख लेते हैं exchange22 का हाल। तो देखिए भाई, अभी मैंने एसएस का वीडियो बनाया था, उसका Australia versus England match add नहीं किया गया था, अभी ऐड कर दिया गया। तो आप लोग जाइएगा यहाँ पे बाई सेल मल्टी वगैरह कर लीजिएगा अगर ये वीडियो आप लोग अभी देख रहे हो तो, ठीक है। बाकी चलिए इसका देख लेते हैं बाई सेल आपको किसको करना है। जो भी प्लेयर आपको लगे भाई साहब कि आज के मैच में अच्छा कर सकता है उसको बाय कर लीजिए, जो आपको लगे अच्छा नहीं करेगा उसको सेल कर दीजिए। रीजन बताते हैं यहाँ पे, एमी सतरवाइट फ्रैंकी मकाई सेल कर दीजिए भाई साहब, सामने की टीम काफी स्ट्रॉन्ग है, इसको छियासठ पॉइंट निकाल के कभी नहीं देने वाली है, या फिर पचास साठ पॉइंट निकाल के नहीं देगी मेरे को लगता है। तो सेल कीजिएगा तो किसी एक को नहीं कीजिएगा, दोनों को सेल कीजिएगा, इस बात को याद रखिएगा। एक को कीजिएगा हो सकता है वो ज़्यादा पॉइंट दे दे, लेकिन सामने वाला जो होगा वो आपको बैकअप करके दे सकता है। एन कॉक्स को आप लोग सेल कर सकते हो। आपका जैसी जे सैवेज के लिए आप लोग वेट कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इसका मुझे लगता है लगता है कि सेल रेट या बाई रेट में कुछ चेंजेस होंगे ऑफर सेक्शन में जाने के बाद, तो आप लोग अभी जे सैवेज को लेकर वेट कीजिएगा। उसके अलावा एनकॉक्स एल तहु, अगर आपको सेल करना हो तो दोनों को कर दीजिएगा। एज ए बैट्समैन तहु 24 पॉइंट्स निकाल कर देगी, इसकी कोई गारंटी नहीं है, तो आप लोग इनको सेल करके चल सकते हो। मेलिसा बैंक देखो भाई, आपको दो चार पाँच रन बैटिंग से करके दे सकती है, गेंदबाजी में अगर एक विकेट भी ले ली तो आपको प्रॉफिट दे देगी। तो आप लोग मेलिसा बैंक को यहाँ पे कुछ ना करो तो बेटर होगा, अगर रिस्क लेना हो तो आप लोग सेल करके चल सकते हो। अब देखिए पॉली इंग्लिश छब्बीस में दे रही है, तो वेट कीजिएगा। अगर बाई रेट इसका चौबीस पच्चीस पे आता है तो आप लोग बाई कर सकते हो, अदरवाइज मैं बोलूँगा कि आप लोग पॉली इंग्लिश को बाई करके ही जाओ कुछ भी हाल में, तो आप लोगों को थोड़ा बहुत प्रॉफिट दे सकते हैं Polly English. Katey Martin rate ज़्यादा है छत्तीस में, मैं नहीं रिकमेंड करूँगा बाई करने के लिए। बेट्स का भी रेट ज़्यादा दिख रहा है, लेकिन पिछले मैच में इन्होंने बॉलिंग किया हुआ था तो उसको ध्यान में रखते हुए मुझे लगता है कि आप लोगों के लिए ठीक ठाक बाई की पिक बन सकती है। इसके अलावा मैं बोलूँगा कि अगर आप लोग ओटैगो टीम को फेवरेट मान के चल रहे हो तो ये पांचों आपके लिए ठीक ठाक बाई की पिक बनती है, आपको नजर आ जाएंगी, स्पेशली कैटी ब्राहम, इमा ब्लैक और एडन कार्सन, ये तीनों आपको दो चार पाँच दस रन बैटिंग से भी करते हुए नजर आ सकती है अगर इस लोगों को जरूरत पड़ गया टीम को तो। अब बात करेंगे मल्टीबैगर में, सिंपल सा फॉर्मूला है, आप लोगों को मैंने बोल भी रखे हैं कि आप लोगों को जो भी पांच प्लेयर लगता है कि हाईएस्ट पॉइंट गेटर बन सकता है, उस सभी पांच प्लेयर को भाई सब आप लोग यहाँ से बाय कर लो, मीन्स होल्ड करके रख लो, ठीक है ना। अब देखो सेवेज को, अगर आप सेवेज का ऊपर एक सौ रुपीज़ लगा देते हो ना, तो अगर ये सबसे हाईएस्ट पॉइंट गेटर बन जाती है बाई मिस्टेक से भी, तो आपको सात हज़ार रुपीज़ देके चले जाएंगे, इस बात को याद रखिएगा। तो आप लोग को सिंपल सा फॉर्मूला यूज करना है कि पांच प्लेयर जो भी आपको लगे कि इस मैच में अच्छा कर सकता है, टॉप पॉइंट गेटर में उनका नाम हो सकता है, उन पांचों को आप लोग बाय करके चले जाइए, ठीक है। स्विच टू प्रीमियम से स्विच टू, सॉरी यहाँ पे होल्ड करके चले जाइए, स्विच टू प्रीमियम से स्विच टू मल्टीबैगर माने हैं। इन चार में से आपको डिसाइड करने के हाईएस्ट पॉइंट गेटर आपको कौन बनते हुए नजर आ रहा है। तो मेरा बात मानोगे तो मैं बोलूंगा कि इस दो में से जो भी आपको लगे कि वह सब आज के मैच में हाईएस्ट पॉइंट गेटर बन सकती है, उसको आप लोग यहाँ पे होल्ड करके रख लीजिए अच्छे खासे अमाउंट में। इसको भी मैं बोलूँगा कि आप लोग होल्ड करो, अगर आपको बिल्कुल सेफ खेलना है तो मैं लॉजिक बताता हूँ।
इसको भी होल्ड कर लो, इसको भी होल्ड कर लो। अगर भाई किसी के भी प्रॉफिट होंगे तो इसका भी फोर टाइम्स अभी रिटर्न है, इसका भी फोर टाइम रिटर्न है, डबल तो मिनिमम रहेगा ही। तो ओवरऑल आपका जो इन्वेस्टमेंट है उसका डबल तो आएगा ही। और मुझे लगता है कि इसी दोनों में से कोई ना कोई हाईएस्ट पॉइंट गेटर इस मैच में बन सकती है। अब बात कर लेते हैं कैप्टन वीसी को लेके। तो भाई देखो, पहले बात करेंगे पांच प्लेयर का नाम जिसको आप लोग कैप्टन बीसी आपस में रोटेट कर सकते हो। ये तीन हो गई वहाँ पे, उसके बाद सूजी बेट्स और जसिंटा सेवेस। इन पांचों को आप लोग आपस में कैप्टन बीसी बीस टीम बनेंगे, जीएल में रोटेशन पॉलिसी में यूज कर सकते हो। आपके बीस टीम से जीएल मिनी जीएल आपको ज्वाइन करके रख लेने हैं। स्मॉल लीग की बात करोगे तो मैं इन तीन का नाम बोलूंगा कि इन तीन में से आप डिसाइड कर लो कि किसको कैप्टन किसको वीसी देना है। फिलहाल मैंने अपना दरिया दिल कैप्टनसी के लिए दिखाया हुआ है फ्रैंकी मैकाई को लेके, और वीसी मैं सोच रहा हूँ वैसे कैटे इब्राहिम या फिर एमी सतरवाइट, या हो सकता है मैं अपने फाइनल टीम में आपको Katie Abraham as a captain भी ट्रीट करते नजर आ जाऊँ। तो जो कुछ भी चेंजेस होंगे, बदलाव होंगे, वो मैं आपको टेलीग्राम पर दूंगा। अभी मैं सबसे अनएक्सपेक्टेड काम कर रहा हूँ, मैंने कैप्टनसी में अपना दरिया दिल कैटे इब्राहिम को लेकर दिखाया हुआ है और वीसी के लिए मैंने फिलहाल फ्रैंकी मैकाई को चूज किया हुआ है। बाकी देखेंगे आफ्टर टॉस, अगर यहाँ से फ्रैंकी मैकाई की पहले गेंदबाजी आ जाती है तो मैं फ्रैंकी मैकाई को कैप्टन और एमी सतरवाइट को वीसी भी देते आपको नजर आ सकता हूँ। बाकी उम्मीद करते हैं छोटा सा वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब दबा के कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए।